प्लॉट की नाप कैसे करते हैं तो प्लॉट की नाप जब हम करते हैं तो अगर आपका कहीं एक इंच भी गलत हो गया तो आपको बहुत सारा नुक्सान हो जाएगा तो अक्सर क्या होता है कि जो प्लॉट हम नापते हैं उसको फुट में और इंच में नापते हैं और जब के हमारा जो सौधत होता है वो होता है बरग फुट के इसाब से जैसे कोई पिलॉट है उसकी कीमत है 900 रुपए बरगफुट किसी की 5000 रुपए बरगफुट अब बात करते हैं बरगफुट में जब हम निकालते हैं तो उसमें कभी-कभी क्या होता है कि जो पिलॉट बेचने वाला होता है वो अक्सर करके पिलॉट खर दिने वाले को चूना लगा दिता है गलत नाप करके अब गलत नाप किस प्रकार से करता है वो मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि गलत नाप कैसी होती है तो चलिए वीडियो को और साथ यंची है, यह हमने फ्रंट इसका माल लिए कि 22 फुट साथ यंची इसका फ्रंट है और इसके जो गहराही है खो घौली फुट और तीन यंची है अब आप देखिए कि जो बेचने बाला होता है बो क्या करता है तो देखिए अब इसकी जो लंबाई है ये लंबाई हो गई 40 फुट और 3 इंची इसकी लंबाई हो गई चोड़ाई हो गई इसकी 22 फुट और 7 इंची अब यहाँ पर देखते हैं सूचने वाली बात क्या है कि देखिए ये 40 फुट 3 इंची है और ये 22 फुट 7 इंची है तो हम क्या करते हैं कि इसको हम क्या करेंगे 40.3 कर लेंगे लंबाई को 40.3 कर लिया और चोड़ाई को हमने क्या कर लिया 22.7 कर लिया वो कहते हैं कि यह बर्ग फीट आया इस प्रकार से आपको गुणा करके वो दिखा देगा और आप भी कुछ नहीं कर पाएंगे क्योंकि आपके सामने नाप उसकी रखी हुई है तो जब इस प्रकार से नाप रखी हुई है और आपको वो प्लॉट बेचने वाला इस प्रकार से गुणा करेगा गुणा करके आपको दिखा दिया कि 914.18 बर्ग फीट आ रहा है अब आपका 1000 रुपे बर्ग फीट है या 10,000 रुपे बर्ग फीट है वो इसमें मल्टिप्लाई कर देगा तो आप से कीमत ले लेगा लेकन ये गलत है और इस प्रकार से जो प्लॉट का ए प्रणिए ज्यादा आता है और अगर ज्यादा आएगा तो आपसे ज्यादा कीमत ली जाएगी अब एक्जूली में ये ज्यादा है तो सही क्या है चलिए उस वारे में भी बात करते हैं तो अगर हमारे पास ये 22 फूर होता और ये 40 फूर हृता तो हम सीदवा कारसी ना पेंगे, बू मैं आपको बताए देता हूँ देखिए, इसकी जो लंबाई है लंबाई है 22 फुट और 7 इंची तो अगर हमें इसे इंची बनाएंगे तो 22 गुणा 12 और पिलस 7 22 फुट को जब इंच बनाएंगे तो जब इसकी चोड़ाई की बात करेंगे तो चोड़ाई है 40 फुट 3 इंची तो यह हो जाएगा 40 गुणा 12 यह 42 फुट के इंच बन गए और 3 इंची इसमें एक्ष्ट्रा है तो यह हो जाएगा 483 इंच यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं है हमने क्या किया कि फुट को जो है एक फुट में 12 इंची होते हैं तो इस लंबाई चोड़ाई को हमने इंच में कनवर्ट कर लिया अब हम इसका छितपल इंच में निकालेंगे इसका छितपल इंच में निकालेंगे तो किस प्रकार से निकालेंगे 281 इंच लंबाई और 483 इंच 281 और 483 जब हम इसका कुणा करेंगे तो जो हमारा आएगा एरियाब हो आएगा बर्ग इंच में तो इसका कुणा करते हैं तो कुणा आएगा 130893 और यह आगया बर्ग इंच यह आगया बर्ग इंच लंबाई को हमने इंच में लिया चोड़ाई को हमने इंच में लिया और दोनों का गुणा कर दिया जब दोनों का गुणा कर दिया तो जो हमारा एरिया आएगा वो इंच और इंच का गुणा किया है तो बरग इंच में आएगा अब बरग इंच से बरग फुट बनाना है तो आप देखिए कि एक फुट में 12 इंच होते हैं तो एक फुट स्क्वाइर में 12 गुना 12 इंच स्क्वाइर होंगे यानि 144 इंच स्क्वाइर होंगे एक बरग फुट में 144 बरग इंच होंगे ठीक है यहां तक कोई दिक्कत नहीं है तो जब हमारा चित्पल इतना आया है तो यह आया है बरग इंच में अब इस चित्पल को में बरग फुट में निकालना है क्योंकि हमारी जो सोधा तै होती है प्लोट की तो बोतों हमारी बरग फुट में होती है तो अब बरग इंच मे करेंगे इसको एक सोचावाली से वाग देंगे क्योंकि एकए फुट में 144 इंच होते यह होंगि तो एतने बाने में कितने कितने उगे तो इसमें 144 का भाग देंगी जब 144 बाग देंगे तो जो हमारा आएगा वो क्या आएगा ? वो आएगा हमारा वरग फोट तो जब इसमें हम भाग देंगे तो भाग देने के बाद जो आएगा हमारा तो वो आ रहा है 908.97 और ये आगए हमारा वरग फीट अब यहां पर एक चीज देखी जाने से जो प्लोट बेचने बाला है उसने निकाला नौसो चुगदा आपका निकल के आया है नौसो आठ आप देखिए दो और चार छे छे बरग फुट का इसमें अंतर आया और जब आपके सामने दिखा के कर रहा है चालिस पॉंट तीन कर रहा है बाइस पॉंट साथ कर रहा है भीने तो साथ 1000 रुपए आपको चुना लग जाएगा तो अगर ये वीडियो आप देख लेंगे तो इसके बाद आप क्या करेंगे आप पहले जो लंबाई है जो चोड़ाई है उसको इंच में बनाएंगे इंच मेंं क्रोरेट करेंगे और इंच में कनो धरने के बास फिर जादा होगा है और लेकिन जरूर आएगा चलिए एक छोटा करते हैं अतर पैल निकालत है तो अगर हम इसका गलत एरिया निकालेंगे तो यह हो जाएगा 22.1 गुणा 40.3 ठीक है तो अगर हम इसका गुणा करेंगे 40.2 मान लेते हैं तो थोड़ा और कमान जो जब इसका गुणा करेंगे तो यह गुणा आएगा 888.42 बरग फूट तो यह जो आया है हमारा केल्कुलेशन यह आया है गलत अब हम देखते हैं कि सही नाप क्या आएगी जो एक्ट्वल नाप होगी वो कितनी होगी तो वो हमारी होगी जैसे 22 फूट एक इंची है 22 फूट एक इंची है अगर इसको हम जो है इंच बनाएंगे तो 22 गुणा बारा और 22 गुणा वाला प्लस एक यह जो जाएगा 265 इंच और इसकी जो चोड़ाई है वो हो जाएगी हमारी 40 फूट दो इंची यह जाएगी चार सो ब्यासी अब क्या करेंगे दोनों का गुणा कर लेंगे तो 265 गुणा चार सो ब्यासी जब इन दोनों का गुणा करेंगे तो गुणा आएगा हमारा 127,730 यह बरग इंची आया अब बरग इंची आया अब हमें क्या करना अब हमें से फुट बनाना है 144 का हम इसमें दे देंगे भाग जब 144 का भाग देंगे तो हमारा आजाएगा 887.01 यह हमारा बरग फीट आया तो यह हमारा एक्चुल वाला बरग फीट आया और यह हमारा गलत वाला आया तो आब देखिए यहां पर एक एक दो दो इंची है यानि फुट के बाद छोटी सी लंबाई निकल लई है एक इंची दो इंची तो यहां पर हमारा लगबग एक देड़ वरग फुट का अंतर आ गया है अगर यहां पर दस इंची नो इंची होता तो उतना ही डिफ्रेंस जादा आता तो कहने का मतलब यह है कि जब हमें सही पता है कि हम प्लोट को इस प्रकार से नापते हैं तो हम गलत काहे नाप करवाएं तो हमें गलत नाप से बचना है और हमें सही नाप करना है जब भी हम प्लोट खरीते हैं तो तो मैंने देखा है कई बारे इस प्रकार से गलत नाप भी हो जाती है तो यह थी एक महित्पुन जानकारी जो आप लोगों के लिए मैंने इस वीडियो के मादम से बताई तो इस वीडियो की जानकारी को आप ज्यादा से ज्यादा से शेयर करेए ताकि हर वेक्ति को ये जानकारी हो सके कि पिलोट हम किस प्रकार से नापते हैं धन्वाद